वहीं दुनिया में कोरोना के नए वेरिएंट omicron के सामने आने के बाद एक बार फिर से दुनिया भर के देशों की सरकारों की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इस मुश्किल ने अब भारत की भी टेंशन बढ़ा दी है। हालातों को समझते हुए केंद्र सरकार ने कोरोना के इस नए वेरिएंट को देश में घुसने से रोकने के लिए नए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी कि एस ओ पी जारी कर दी है। इसमें विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए एक दिसंबर से नई गाइडलाइन जारी की जाएगी और बारह देशों की लिस्ट जारी की गई है, जहां से वापस लौटने वाले यात्रियों पर खास निगाहें भी होंगी।
स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी एस ओ पी के मुताबिक अब प्लेन के जरिए विदेश से भारत आने वाले सभी यात्रियों को एयर सुविधा पोर्टल पर अपने आर टी पी सी आर test के निगेटिव रिपोर्ट अपलोड करनी होगी। यात्रा से चौदह दिनों पहले तक वो कहां-कहां गए, इस बात की भी पूरी जानकारी यात्री को अपने आवेदन में लिखना ही होगा।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ शैलेश अरोड़ा मेरे सहयोगी मौजूद हैं। चलिए सीधे उन्हीं का रुख करेंगे। शैलेश, क्योंकि अब नए वेरिएंट आने के बाद स्वास्थ्य महकमे की टेंशन बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, किस तरीके से अब आगे गतिविधियां दिखाई दे रही हैं स्वास्थ्य महकमे की तरफ से?
देखिए, अगर बात करें तो इस नए वायरस के जो जो कोरोना वायरस का नया वेरिएंट है, इसको लेके स्वास्थ्य विभाग में भी हड़कंप है और एक चिंता की स्थिति भी है, क्योंकि नई तरह का वायरस है। अभी तो ये भी सवाल उठ रहा है कि वैक्सीन इस पर कितनी कारगर होगी। हालांकि वैक्सीनेशन को और बढ़ावा देने के लिए भी निर्देश दिए गए हैं, लोगों से अपील की गई है जल्द से जल्द वैक्सीनेशन कराएं। बहरहाल अगर बात करते हैं एयरपोर्ट, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर सेंसिटिव कोई जगह ऐसे में है तो वो है एयरपोर्ट, क्योंकि एयरपोर्ट के माध्यम से विदेशों से यात्रियों का आना होता है और इसको ध्यान में रखते हुए ये व्यवस्था की जा रही है कि डी एम ने इसको लेकर बैठक भी की, डी एम अभिषेक प्रकाश ने, और ये निर्देश दे दिए हैं, जो व्यवस्था आते लागू रहेगी कि एयरपोर्ट पर जो भी विदेश से यात्री आते हैं, जो भी फ्लाइट्स आती है, उनकी सघन चेकिंग की जाए, पूरी स्क्रीनिंग की जाए। इसमें देखिए दो कैटेगरी है, एक वो कैटेगरी जो उन देशों से आती है जहां पर इस वायरस के नए जो इस वायरस के नए वेरिएंट का प्रकोप शुरू हो चुका है, जैसे बात करें साउथ अफ्रीका, बात करें तो न्यूयॉर्क, कई और ऐसे देश हैं, तमाम देश।
जी।
लेकिन उन देशों से सीधी फ्लाइट यहाँ नहीं आती है, बल्कि कई बार ऐसा होता है कि जो खाड़ी देशों की यहाँ पर फ्लाइट्स आती है, दुबई, ओमान, इन सब जगह की, तो कई लोग वाया इन फ्लाइट्स के लखनऊ तक पहुँचते हैं या वाया दिल्ली यहाँ तक पहुँचते हैं। तो इस वजह से इन लोगों पर निगरानी जो रखी जाएगी वो इस बात को ध्यान में रखकर रखी जाएगी कि अगर कोई दुबई से आ रहा है तो ऐसा ना हो कि उसकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री हो एक महीने में जो आ, वो अफ्रीका से या ऐसी किसी देश से आया हो जहां पर इस वायरस का प्रकोप है। तो इसके लिए इमिग्रेशन डिपार्टमेंट जो है उसकी मदद ली जा रही है, एयरलाइंस को निर्देश दिए गए। दूसरी चीज, स्क्रीनिंग के अलावा जो भी विदेश से यात्री आएंगे उनकी जांच होगी एयरपोर्ट पर, या उनका R T P C R test होगा जिनमें भी लक्षण दिखेंगे। दूसरी चीज, जो इन देशों से आएंगे उनको कम से कम दस दिन के लिए क्वारंटीन किया जाएगा। यहाँ पर आते ही उनका R T P C R test होगा, अगर वो नेगेटिव आता है तब भी उनको होम क्वारंटीन में रहना होगा। आठवें दिन उनका फिर से एक बार R T P C R test होगा और तब जाकर अगर वो भी।
ठीक है, बिल्कुल शैलेश, देखिए जितना स्वास्थ्य महकमा अलर्ट पर है या स्वास्थ्य महकमा की टेंशन तो बढ़ी हुई है, लेकिन लोगों को भी बहुत जागरूक रहने की जरूरत है इस खबर के बाद। आप बने रहिएगा शैलेश हमारे साथ।